Hello everybody, welcome once again to my channel जिसका नाम है Moazzam health and fitness education. आज का जो टॉपिक है वो वर्ल्ड बिगेस्ट हेल्थ प्रॉब्लम है। बिगेस्ट मैं नहीं कह रहा हूँ, ये हमारे द वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, वो बोलते हैं कि this is a global epidemic. Epidemic सुनकर आप कोविड नाइन्टीन की तरफ ध्यान ना ले जाएं, because I am not that much qualified to talk about the COVID nineteen in detail. But जिसके बारे में बात करने जा रहा हूँ वो Obesity है, वो ओवरवेट है। Why people becomes overweight, आज हम उसी के बारे में बात करेंगे। The number of obesity and the number of overweight becomes continuously rising because it affects of all ages. So आज हम इसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे कि why this, why is so important, why is so hard to lose weight for some people, why people become overweight. ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है और बहुत ही बिगेस्ट प्रॉब्लम है। ये इंडिया का ही प्रॉब्लम नहीं है, ये आपका प्रॉब्लम नहीं है, ये मेरा प्रॉब्लम नहीं है, ये वर्ल्ड का प्रॉब्लम है। सो, हम इससे कैसे बचें, तो उसके लिए मैं पांच पॉइंट्स बनाया हूँ। उस पांच पॉइंट्स पे हम डिस्कस करेंगे, बहुत शॉर्ट में आपको समझाने की कोशिश करूंगा। बट वो पांच पॉइंट जो है वो मेडिकल कंडीशंस नहीं है, वो मेडिकल सिचुएशंस नहीं है, because मैं उतना क्वालिफाइड नहीं हूँ कि मेडिकल सिचुएशंस के बारे में बात करके उसके बारे में कुछ सॉल्यूशन दें। लेकिन जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी है, जिन बातों को, जिन चीज़ों को हम हमारे कंट्रोल में है, हम उन चीज़ के बारे में बात करेंगे। पहला पॉइंट है हमारा genetics. Yes, this is a medical condition ज़रूर है, लेकिन इस टॉपिक के बारे में बात करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि so many peoples give excuses for not doing exercise. They claims, वो सोचते हैं कि there is no point to train your body to lose weight because it because they because it is in their genes, उनके जीन्स में है इसलिए उनको ट्राई नहीं करना है, वो एक्सक्यूजेस देते हैं। बट that doesn't mean, मैं मानता हूँ कि जो ओबीज पेरेंट्स होते हैं उनके चिल्ड्रेन जो है वो ज़्यादा मोटापा हो, होता है, ओबीज हो जाते हैं as compare to the lean जो पेरेंट्स होते हैं उनसे। इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि आप अपने बॉडी को ट्रेन नहीं करें, आप अपने साथ अन्याय नहीं करें actually. So there are some other factors जो काउज होते हैं हमारे ओबीज के, हमारे मोटापा का, जिसमें से एक सोसाइटी आप देखते होंगे जो रैपिडली ओवरवेट हो जाते हैं, ओबीज हो जाते हैं, शिकार हो जाते हैं due to the adopting a western diet.
आप उन बच्चों को ज़्यादा देखते होंगे जो फूड एडिक्शन होते हैं, जो, जो वेस्टर्न डाइट का एडिक्शन होता है। सो, आप ध्यान दें कि सिर्फ जेनेटिक्स को एक्सक्यूज़ ना मान के आप अदर चीज़ों पे ध्यान दे सकते हैं जो आपके कंट्रोल में है। सो दैट्स ए जेनेटिक्स. आज उसके बारे में ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करेंगे। जिसके बारे जो दूसरा पॉइंट है जो हमारे कंट्रोल में है, जो हम समझ सकते हैं, जिसको एडॉप्ट करके हम कुछ हेल्थ बेनिफिट ले सकते हैं, वो है कैलोरीज। कैलोरीज के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। पता है हम लोग जो चीज़ खाते हैं, जो एनर्जी लेते हैं हमारे बॉडी, उसको कैलोरीज बोलते हैं। वो, वो एक्चुअली एनर्जी है, यूनिट, एनर्जी का यूनिट है कैलोरीज। हमारी बॉडी का कितना रिक्वायरमेंट है कैलोरीज का, जो, जो नॉर्मल रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी में काम हम करते हैं उसके लिए कितना एनर्जी चाहिए हमको पता होना चाहिए। उसके हिसाब से हमको कैलोरीज खानी चाहिए। हम लोग को पता ही नहीं है कि हम लोग कितना कैलोरीज इंटेक कर लेते हैं। सो कैलोरीज के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। अगर आप मोटा हैं तो आपको कैलोरी डेफिसिट में जाना पड़ेगा, मतलब जितनी रिक्वायरमेंट है आपकी बॉडी की, आपका जो मिनिमम कैलोरीज इंटेक है उससे कम खाना पड़ेगा आपको। हमारी बॉडी में एक तरह का एनर्जी एक रिजर्वर है, समझिए। जितना खा, कैलोरीज खाते हैं जो हमारी बॉडी यूज़ करना होता है कर लेती है, जो बच जाता है वो स्टोर कर देता है। ऐसे स्टोर होते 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 हम मोटापा का शिकार हो जाते हैं, हम ओबीज का शिकार हो जाते हैं। जितना कैलोरीज, जितना एनर्जी हम लेते हैं उसको बर्न करना ज़रूरी है, अदरवाइज़ वो स्टोर होते होते वो टैंक फुल हो जाएगा और फिर हमारी बॉडी एक्सपेंड होने लगती है। So take a knowledge about the calories. Calories के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। दूसरा पॉइंट है, वो तीसरा पॉइंट है एक्चुअली, वो है sugar. Scientist believes that one of the main cause for obesity is sugar. Excess amount of intake जब हम लेते हैं शुगर, वो भी कारण है मोटापा का, ओबीस का। हम अपने जो रोज़ ज़िंदगी में जो हम फूड खाते हैं वो चेक करिए कि उसमें कितना शुगर है। जनरली शुगर, हाँ, शुगर में जो होते हैं वो हाफ ग्लूकोज हाफ फ्रुक्टोज होते हैं। Most of the variety of food जो हम लोग खाते हैं उससे हम लोग को ग्लूकोज मिल जाता है, लेकिन जो एडेड शुगर है, ये शुगर यहाँ बात करने का मतलब है वो added sugar, avoid added sugar. जितना भी एडेड शुगर खाते हैं हम लोग उसमें ज़्यादा हाफ जो होता है ना वो फ्रुक्टोज ही होता है, तो उससे बचें। जितना भी चीज़ हम लोग खरीदते हैं उसमें कंटेंट्स में देखिए कि एडेड शुगर कितना है, ज़्यादा है तो उन चीज़ों को ना खाएं, वो आप अवॉइड कर, कर सकते हैं, क्योंकि शुगर में cause one of the biggest obese problem, so avoid added sugar.
The third fourth point is food addiction और जंक फूड। जंक फूड के बारे में तो सबको ही पता है कि this is a very bad for our health, और ये मैं समझता हूँ कि अभी के सिचुएशन में जंक फूड ही मेन काउज है Obesity का और ओवरवेट का। जंक फूड में जो हम लोग खाते हैं उसमें नेगेटिव ही नेगेटिव है। सबसे पहला पॉइंट वो बहुत ज़्यादा हाई कैलोरीज का होता है। एक बर्गर में 1500-2000 कैलोरीज होता है, वो सिर्फ एक, और हम लोग का जो मेंटेनेंस कैलोरीज होता है दिन भर का 24 आवर्स का, वो 2000 कैलोरीज तक का होता है ऑन एन एवरेज हम जैसे लोगों के लिए। और एक ही बर्गर से हम 2000 कैलोरीज खा जाते हैं, तो बताओ हमारी सेहत कैसे ख़राब नहीं होगी। दूसरा जो ख़राब पॉइंट्स है जंक फूड में वो होते हैं कि उसमें कोई भी न्यूट्रिशन वैल्यू नहीं रहता है, वो सारे जो न्यूट्रिशन वैल्यू है वो ख़त्म हो जाता है, जंक फूड में नहीं मिल पाता है। वो हाई शुगर होता है, हाई फैट होता है, हाई सैचुरेटेड फैट होते हैं, कोलेस्ट्रॉल बहुत हाई होता है, उसमें सारे बैड चीज़ जो होते हैं ना वो हाई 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 होता है। सो, वो एडिक्ट जंक फूड का ना बने। अभी के सिचुएशन के हिसाब से जितने भी मैं लोगों को देखता हूँ वो जंक फूड के एडिक्ट होते हैं। सो, आप वहाँ से बचें। आप जेनेटिक्स को सिर्फ इल्ज़ाम ना लगाएं, वो आपके जो इन्वायरमेंट है, जो आपका फूड एडिक्शन है, वो मेन काउज है। जो हमारा पाँच पॉइंट है और लास्ट पॉइंट है वो है लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटीज़। ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है गाइस। आप कोई भी प्रॉब्लम होता है हमारे एज में, 30 साल, 40 साल, 45 साल, 50 साल के एज में जो यंग जनरेशन हम लोग की तरह भी हैं, बहुत सारे हेल्थ प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं due to lack of physical activities. कोई ज़रूरी नहीं है आपको जिम आके फिज़िकल एक्टिव होना। आप अपने लाइफ स्टाइल को ऐसे बनाएं कि थोड़ा सा फिज आपको पता नहीं है कि ये जो कमी है, जो एक्टिविटीज़ की कमी है, वो आपको कहाँ लेके जा रही है। आप दिन भर में एटलीस्ट आधा पौन घंटा, एक घंटा अपने आप को ज़रूर दें, पसीना ज़रूर निकालें, वरना आप बीमारियों के चपेटे में आ जाएंगे। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनके कारण हम ओवरवेट हो जाते हैं, जिनके कारण हम ओबीज़ का शिकार हो जाते हैं। I hope कि ये पांच पॉइंट्स आपको समझ में आ गया होगा। फिज़िकल एक्टिविटीज़ या अपने लाइफ स्टाइल को कुछ इस तरह बनाएं कि आप मूव करें अपने बॉडी को, एक दो किलोमीटर ज़रूर चलें रोज़। आप जितने भी प्रोसेस फूड हैं वो कम खाएं, एडेड शुगर कम लें, फिज़िकल एक्टिविटीज़ ज़्यादा करें।
So these are my points. और हाँ, planning, planning is the key guys, planning is the key. आपको वेट घटाना है या वेट बढ़ाना है, अगर आप ओबीज हैं, किसी भी तरह की प्रॉब्लम्स में है, अगर उससे आप ओवर, आपको उससे निकलना है, आपको ओवरकम करना है, तो प्लानिंग इज़ द की. आप प्लान करें, आप इंफॉर्मेशन लें, आप नॉलेज लें, धीरे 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 आप अपने गोल तक ज़रूर पहुंचेंगे। सो दैट्स इट गाइस, ये थोड़ा सा मोटिवेशन वीडियो हो गया और वो फाइव पॉइंट्स जो आप आ, अपनी ज़िंदगी में लागू करके एक अच्छा गोल आ, प्राप्त कर सकते हैं health related. So that's it guys, इस वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू.